दोस्तों 1000 का square root कैसे निकालें अभी हम बात करेंगे। ऐसा मेथड सीखेंगे जो आपके अन्य क्वेश्चन में भी काम आएगा। इस मेथड को आपको एक बार सीखना पड़ता है, उसके बाद आप किसी भी बड़े सी बड़ी संख्या का square root यूँ चुटकियों में निकाल लेंगे। इसमें हम क्या करते हैं, आपके केवल तीन स्टेप करने होते हैं। इसको हम लॉन्ग डिवीजन मेथड करने आ, कहते हैं। देखिए फर्स्ट स्टेप में हमारा सम्मिलित है बाहर से अंदर की ओर संख्याओं का ग्रुप बनाना, दो दो का। देखिए यहाँ पे दो जीरो है तो इनका ग्रुप बन गया, अंदर में आपका यहाँ पे ये एक ग्रुप बन गया। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, जो आपका अंदर में ग्रुप बना है ऐसे अंदर में, ठीक है, उसको लेना है। कितना है अंदर में, दस बना है, तो इस दस को लेके आपको क्या करना है, एक काम करना है। वो क्या है, ऐसी संख्या का चुनाव करना है जिसका खुद के साथ गुणा करने पर या तो यह आ जाए यानी दस आ जाए या इससे जस्ट कम आए। तो देखिए चार गुणा चार सोलह आ जाता है, ये तो ज़्यादा आ गया, लेकिन इससे कम एक संख्या लेते हैं यानी तीन लेते हैं तो उसका आपका जो जो इससे कम आ रहा है मल्टीप्लिकेशन यानी नौ आ रहा है, ठीक है। तो हमने किसका चुनाव किया, यहाँ पे तीन का चुनाव किया, जिसका चुनाव किया इसको यहाँ पे हम यहाँ लिख देता हूँ। देखो इसको यहाँ हम है जो लिखते चलेंगे, ये आपका यहाँ जो है square root का वैल्यू निकल के आ रहा है। ये देखिए इनका मल्टीप्लाई करने पर आपके पास कितना आया है, इसको आपको है जो यहाँ लिखना है। ये आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। सेकंड स्टेप, इनको दोस्तों ऐड कर देना है, तो थ्री प्लस थ्री सिक्स हो गया, इसको माइनस कर देना, तो यहाँ पे कितना आ गया वन। उसके बाद यहाँ पे जो आपका ये अगला ग्रुप है वो क्या है, डबल जीरो, इसको यहाँ लेके आ जाना है। अब देखिए आपके पास नई संख्या क्या बन गई, यहाँ पर हंड्रेड बन गई, यहाँ पे कितना है सिक्स है। इस सिक्स के पीछे ऐसा क्या लें, उसका मल्टीप्लाई करें कि आपका क्या आ जाना चाहिए, हंड्रेड आ जाना चाहिए। तो मैंने वन लिया, वन का मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी वन आ रहा है। देखिए मैं यदि टू लेता हूँ, टू का मल्टीप्लाई करता हूँ तो आपका ज़्यादा आएगा, आपको डायरेक्ट दिख भी गया और मैं करके भी दिखा देता हूँ। एक सौ चौबीस आ गया जो कि इससे ज़्यादा है। तो हमारा कौन सक्सेस हुआ इसमें, वन सक्सेस हुआ। तो यहाँ पे कितना आ गया, ठीक है, इनका मल्टीप्लाई करने पर कितना आया हमारा, सिक्सटी वन आया है। अब अगला वही स्टेप, इनको तो हम ऐड करते हैं और इनको घटाते हैं। तो यहाँ आप देखिए घटाने पे हम क्या करेंगे, बोरो लेके घटाएंगे, तो ये इसको बोरो देगा तो ये दस हो जाएगा, दस में से एक गया कितना, नौ आ गया। यहाँ पे नौ है, अब ये एक बोरो देने के बाद दस कितना बन गया, नौ बन गया। नौ में से छः जाएगा, आ गया तीन, ठीक है। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे देखो आगे कोई आपका ग्रुप नहीं है तो पॉइंट लगाना है और इसके पीछे ज़ीरो लगा देने हैं, ठीक है। अब आपका नई संख्या क्या बन गया, ध्यान से देखो, यहाँ तो ये बन गया, यहाँ पे क्या है, ये है। अब आपको क्या करना है, इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या ले उसका गुणा कराएं कि आपका क्या आना चाहिए, यानी यह आना चाहिए जो मैंने यहाँ लिख दिया है, सेम टू सेम। ओके, तो देखिए यदि मैं तीन लेता हूँ तो छः त्रि अट्ठारह होता है, छः लेता हूँ तो यहाँ पे छत्तीस होता है, यहाँ पे कितना है उनचालीस है। तो इसको ध्यान में रखते हुए जो आपको थोड़ा अपना कैलकुलेशन करना चाहिए, जिससे कि आप जल्दी से जल्दी अपनी कैलकुलेशन को कर सकें, यानी आपको ज़्यादा कोशिश ना करनी पड़े, डायरेक्ट अपने मुद्दे पर पहुंच पाएँ। ये कितना हो गया, छत्तीस हो गया, इसका कैरी चला गया तीन, बारह और तीन पंद्रह हो गया, एक कैरी चला गया छत्तीस, एक कितना हो जाता है सैंतीस हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सेटिंग किसका बैठा, सिक्स का बैठा, तो इस सिक्स को यहाँ लिख देना है। मल्टीप्लाई करने पर आपके पास कितना आया है, सैंतीस सौ छप्पन आया है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको जब आप घटाते हैं तो आपके पास एक उधार देगा, तो यहाँ पे एक सौ चवालीस निकल कर आ रहा है। ओके, घटाने पे इनको हम ऐड करेंगे तो यहाँ बारह आ गया, एक कैरी होके ये आ गया। ठीक है, अब इसके पीछे हम दो जीरो लिख देंगे, तो यहाँ पे अब आपके पास नई संख्या क्या बन गई है, ये आपका नई संख्या बन गया। यहाँ पे क्या है, इसके पीछे ऐसी कौन सी संख्या लें उसका गुणा कराएं कि आपका जस्ट ये आना चाहिए। तो देखिए मैं इसको ध्यान से देखता हूँ, तो इसको मैं यदि दो से मल्टीप्लाई करता हूँ मेरा बारह आता है, यानी दो का सेटिंग बैठेगा। तो मैंने यहाँ पे सिक्स एट नाइन टेन कुछ भी नहीं देखा, डायरेक्ट मैंने इसको चेक किया, इसको चेक किया, पता लग गया कि इसका दो गुणे के लगभग है इसका जो फर्स्ट टू डिजिट है। तो ये आ गया आपका फोर, यहाँ भी फोर आ गया, यहाँ पे सिक्स आ गया, यहाँ पे ये आ गया। अब देखिए थ्री लेके चेक करते हैं तो यहाँ कितना आ जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा, जो कि इससे ज़्यादा है। ये कितना बारह हज़ार, वो क्या आ जाएगा अट्ठारह हज़ार, जबकि ये आपका कितना है चौदह हज़ार है। ठीक है, ऐसे है जो तीन आ, तीन डिजिट के बाद ऐसे लगा के आपको है जो कर लेना चाहिए तुलना। अब देखो हमने किसको लिया, दो को लिया, दो का गुणा किया तो आपके पास कितना आया, बारह हज़ार सात सौ चवालीस आया है। यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, दो लिखेंगे, तो इसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू कितना आ गया, इकतीस पॉइंट सिक्स टू। और आगे यहाँ पे आपको जितने डिजिट तक वैल्यू चाहिए उतने डिजिट तक वैल्यू है जो कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, मैं आपको केवल इस वीडियो में इतना ही बता रहा हूँ। इसको देखिए ऐड करेंगे इसको हम माइनस करेंगे। तो यहाँ पे आपका आ गया सिक्स, यहाँ पे फाइव आ गया, यहाँ पे कितना बन गया है आपका तेरह, तेरह में से छः गया आ गया सात, यहाँ पे तीन है, ठीक है। इसके पीछे फिर दो जीरो आ जाएंगे और इसके पीछे फिर संख्या लेंगे। ऐसे जो आपका कैलकुलेशन आगे से आगे होता जाएगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।